एक यूनानी कहावत है कि जब आपका कुत्ता आप पर ही भौंकना शुरू कर दे तो समझ लें कि कोई दूसरा उसे खाना दे रहा है। कभी अगर ज़िंदगी में थक जाओ तो किसी को कानों कान खबर ना होने देना, क्योंकि लोग टूटी हुई इमारत की ईंटें तक उठा ले जाते हैं। औरत जिस मर्द से मोहब्बत करती है उसके सामने गुस्से का इजहार भी करती है, रोती भी है, शिकायतें भी करती है और अपनी बात भी मनवाती है और बार बार अपनी मोहब्बत का इजहार भी करती है। नफ्सियात कहती है कि औरत जज्बात और दुख को मर्दों के मुकाबले में ज़्यादा समझ पाती है। साइकोलॉजी के मुताबिक औरत को ऐसे मर्द से शादी करने की ख्वाहिश होती है जिसका कद उससे लंबा हो। अगर कोई शख्स आपको बार बार वजाहतें दे, छोटी छोटी बात पे मना रहा हो, आपके बुरे मूड में भी आपका ख्याल करे, तो उसे उसकी मजबूरी ना समझें और आपसे जुड़ा रिश्ता अहम है। औरत के लिए बेहतरीन मर्द वो है जो देर से नाराज़ हो और जल्दी राज़ी हो जाए। साइकोलॉजी कहती है कि ये माना ही नहीं जा सकता कि जो लोग एक दूसरे से जुनून की हद तक मोहब्बत करते हैं वो एक ना हो सकें। मोहब्बत करने वाले सबको मना लेते हैं, आंखें भी दिखा लेते हैं। हाथ बढ़ाने में जल्दी मत करें, मगर जब हाथ बढ़ा लिया तो उसे किसी भी तरह के हालात में छोड़ें मत, क्योंकि ख़ानदानी लोगों का ये मेयार नहीं हुआ करता। वो तो अपने कौल फ़ेल के पक्के हुए करते हैं। वो तो अपने कौल फ़ेल के पक्के हुआ करते हैं। रिश्ते ध्यान से निभाएं, बात नस्लों तक चली जाती है। इंसान के तीन रूप होते हैं। एक वो जो उसका अपने वालिदैन, भाइयों, बहनों और अपनी फैमिली के सामने होता है। दूसरा रूप वो जब वो अपने करीबी दोस्तों के सामने होता है। तीसरा वो रूप होता है जब वो अकेला होता है और यही रूप उसका असल रूप होता है। मुसीबत का नाजिल होना हलाकत के लिए नहीं बल्कि इम्तिहान के लिए होता है। बहुत थोड़ा वक्त लगता है उम्रों के ढलने में, लज्जतों के ख़त्म होने में, लोगों की नज़रों से ओझल होने में, चाहतों के ख़त्म होने में बहुत ही थोड़ा वक्त लगता है। एक औरत उस वक्त टूट जाती है जब कोई गैर मर्द उसके घर रिश्ता लेकर जाता है और जब उसके साथ रिश्ता बनाने का इरादा करके इनकार कर जाता है तो वो औरत उस वक्त खुद को बहुत ज़्यादा टूटा हुआ महसूस करती है। जब अचानक दिल उदास हो जाए तो वो रूह मुरम्मत करने का लम्हा होता है। सुना है तौबा करने से रूह की मुरम्मत हो जाती है। दुनिया में सबसे अमीर इंसान वो है जिसे सच्ची मोहब्बत नसीब हुई हो। अगर आपने अपनी चाह में कोई कसर नहीं छोड़ी लेकिन फिर भी आपका साथी नाखुश है तो उसे आज़ाद कर दें, उसे ढूंढने दें, आपसे बेहतर। यकीन करें, मोहब्बत ठुकराए जाने वालों की तरफ लौट कर कभी नहीं आती।
नफ्सियात कहती है कि तमाम नुकसानात काबिल तलाफ़ी हैं, हर दुख का मदावा हो सकता है, मगर आपकी ज़िंदगी के माहो साल जो दूसरों को खुश करने में ज़ाया हो गए, उनका अजाला नामुमकिन है। औरत से मोहब्बत में जिस्म एक लाजमी हिस्सा है। जो लोग कहते हैं कि इनकी मोहब्बत पाक है और इन्हें जिस्म से कोई गर्ज़ नहीं, वो सरासर झूठ बोलते हैं। मोहब्बत पाक सिर्फ खुदा और उसके रसूल और वालिदैन के लिए है। Aurat k jisam tak ponchnay k leye mard 2 kam krta ha जो कि औरत को नहीं पता लगते। पहला काम हमदर्दी दिखाता है, दूसरा काम उसको यकीन दिलाता है कि वो खूबसूरत है।